अच्छिकाल जी देश पर देश देखरें सारे दर्शकां दाप बहुत बहुत स्वागत मैं थोड़ा अपना दोस्तां वन ते हाज़र है जी आज लाइके प्रोग्राम थोड़ा मनुसंद देश पर देश उदे वेचा जे गालबात करांगे जी युके नू लेके ते नियूजलेड नू लेके युके खास कर आज बहुत ज्यादा अड़टाइजमेंट देवेचे सोनन देवेचे देखन देवेच समने आउंदा है वजय कोई भी रही हुवे हो दे चाहिए विदाव टाइल्स करके है या वीजा सक्सेस है एक्चियल होदे पिछे केडियां केडियां हेडन चीजा ने उन्हों जाना दे कोशिश करांगे तक जेड़ा बच्चा होने यूके जाना चाहूंदा है या जेड़े पैरेंट्स बच कैसे विजार्त करते सब्चारव टाइश करेंट्स भी काफी अख्थे सक्सेश स्याइट ने उस कंपनी बहुत बहुत स्वागत है प्रभले यूग के तो क्यूंकि वीजय होदे क्वां moo के कंग परदमाधी इशालिए औरा जीक्षा जाल रहा है की मनना है कितना दा experience रह रहा है थोड़ा कि में दी प्रोफाइल्स ने की कुछ attraction दा कारण देखनों मिल रहा है यूके का जो वीजा प्रूवर लेठा है इस समय बहुत अच्छा चल रहा है यूके गौर्मेंट को जुरूरत है ठीक है माईगरेंट्स भरने की इस से आगे भी सोचने की जूरत है बहुत से बच्चें जिनका profile बहुत अच्छा है रीसेंट पास आउट है ठीक है जो work experience के साथ पी आर भी लेना जाते हैं उन बच्चों के लिए बहुत अच्छे अच्छे options हैं कैनेडा है औस्टेलिया है न्यूजीलेंड है तो बड़ा सब्सक्राइशन में की वीजा असान हुए हैं तो चलो UK चलते हैं उस सोच के साथ वीजा निए अपलाई के ना चाहिए है जिड़ा आज नहीं हो रहा या लागदा भी अथे कमी है लेखिया मंजी UK के वीजा पहले भी काफी जबर्दस तरीके से गुले थे 2009 से रामेंगे बहुत लोग गए थे तो मैंने जो experience किया है जो applicants हैं बहुत समझदार हैं बहुत से applicants सोच समझ के decision ले रहे हैं कि पहले भी UK ने विजा दिये थे बच्चे वहाँ पर गए थे 80-90% बच्चे successful नहीं हुए थे वापिस ही आये थे ठीक है यह factor बहुत लोगों के ध्यान में है बहुत से समझदार जो अच्छे profile के applicants हैं वो UK अभी भी चूज नहीं कर रहे हैं पर हून जुमें UK ने work permit भी announce करता प्रसपा उसनों लेके या without आयल सनों लेके भी थोड़े flexibility दिखा रहे हैं उस चीजनों के में देखते हैं तेखो यह बहुत ही positive factor है जो लोग बाहर जाकर work experience गेन करना चाहते हैं ठीक है possibility है PR लेने की लंबा process है पांच साल वहां पर आपको काम करना पड़ता है बड़ स्टिल पॉसिबल और जो profiles Australia Canada जैसी countries को जो है उनकी requirement मीट नहीं कर पाते हैं यह लोग UK को prefer कर रहे हैं उनके लिए beneficial भी है जब एक applicant को assessment करने चाहिए सारी countries जो है आप compare करनी चाहिए किस में ज्यादा benefit है factors ध्यान में रखना चाहिए वीजा success rate quality of education post study work rights क्या है उसके बाद आपको PR के क्या chances है इस तरह के सारे benefits को compare करके फिर a country choose करनी चाहिए जड़े UK जाना चाहूंद है नहीं मैं उनली स्वाल करना चाहूंद है selection हुंदी है जदो institute दी ज है युनिवस्टी ही choose करनी चाहिए लेकिन इस समय जो महौल है इस समय महौल है कि आज हो आज हो वीजा लग रहे है आज हो चड़ जो चड़ जो चड़ जो और वाक्की वीजा थिमें सुनन चाह रहे है अभी 100% लाग रहे है जो लाग रहे है फाइल रिजेक्शन नहीं है देखे 95% है ऐसा नहीं के रिफ्यूजल नहीं आ रही है बट 95% वीजा सुक्सेस है क्योंकि देखो गौर्मेंट को जुरूर्थ है माइग्रेंस ही अन्होंने गंट्री में माइग्रेंस भरने है अपनी रिक्वार्मेंट की वज़ए से उन्होंने वीजा को ले तो हमें भी अपने प्रफाइल को देखना कि क्या हमारे लिए यूके बेटर है नहीं है यह बड़ा जुरूरी है हूंट जे असी सक्सेस दिकाल करने हो तर 95 है जाना भी इन्वेस्टी देवेच है बट पॉसिटिव प्रफाइल्स फॉर यूके केडिया ने सर देखे यूके में यूनि प्रफाइल्स नहीं किया है इंग्लिश के बैसिस पर जो साथ नंबर अगर इंग्लिश में है प्लस टू में उनको भी वीजा मिल रहे है ठीक है इस तरह के वीग प्रफाइल्स को भी कुछ उनिवर्स्टी उठा रही है अच्छे प्रफाइल्स वो डेफिनेटली जाई रह है लेकिन यह एप्लिकेंट ने ध्यान में रखना है कि अगर उनका प्लैन है लोंग टरम में सेटल होना है किसी कंट्री में पी आर लेनी है तो सोच समझ के डिसिजिन ले बिकोज यूके में क्या हुआ था जब दोजार नो से ग्यारा के बीच में वीजा खूले थे एप्ल स्टिकर्स लगे होते थे अगर आप इल्लीगल हो कंट्री से चले जाओ नहीं तो आपको पकड़के अरेस्ट किया जाएगा डिटेंशन में डाला जाएगा और बहुत से बच्चों को पकड़के डिटेंशन में डाला भी गया है तो एटी नाइटी पिस आ भी गया है उसको भी कंसीडर करना चाहिए साथ के साथ अब यूक गों भी कंसीडर करें रहे हैं की शर्त आने हो गिए विदाओट आइल्स इंग्लिश के मार्क्न के बेस्टिस पेड मिशन दिया जा रहा है जो अंडर ग्रेजूएट कोर्स के लिए बच्चे जाना चाहते हैं बैच् सब्जेक्ट में चाहे किसी भी बॉर्ड से उन्होंने स्टड़ी की है हर उन्होंने इंगलिश मीडिया में ग्रेजूशन की है तो उन्होंने इनको एक्सेप्ट कर रही है जी उन्होंने इनको एक्सेप्ट कर रही है जाए है तो अब आवने तां कंसीडर कीता जा सकता है यूके तुसी जा सकते हैं बट यूनिवस्टी दी सेलेक्शन करके ही जाए हो जिमें अमिजी ने कहा हूर इन्वस्टी दो भी नाल कंसीडर जरूर करे हो कोई भी डिसिजन लेना बहुत सो समझके लेओ क्योंकि यहे थोड़े फ्यूचर दा सवाल है थोड़ा सारा फ्यूचर है देते खड़े थोड़े एक फैसले थे उखला थोड़ा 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 नहीं थोड़े नाल थोड़ी फैमिली दा भी फ्यूचर जुड़े होंदा सो बहुत सो समझके लेना लिया चीज़ा न मैं न्यूजिलेंड दी गाल करना चाहना क्योंकि लास्ट एक केस ही गा जड़ा डिस्कस कर रहे सी ऑफ दी रिकॉर्ड एक पार्टनर वीजा जो की पहले रिफ्यूज कर देता गया सी बट अमिज जी जदो उस केस नू लेया सी गे कह रहे ही मैं काफी कॉन्फिडेंट सी गा के द्वारा वो दा वीजा भी लिया गया मैं थोड़ा जो केस बारे वी जाना चाहूंगा ता की की सीगा एक्चुल दे विच तो उन्हों क्यों लगया विन्हों चैलेंज करना चाहिए उस सारा की प्रोसेस होया था कि पता लगे भी यह यह दा एक्चुल फाइदा लेकिंग राइट्स नहीं है तो वह जाकर एक साल क्या करेगा सर्वाइब कैसे करेगा यह उनका मेन कंसर्न है तो इस चीज को लेके वो लोग काफी स्ट्रिक्ट है मैंने एक स्टुडेंट भेजी थी न्यूजीलेंड तो उसके हस्बेंड का नितिन शर्मा का मैंने जो है अप्लाई किया था पार्टनर्शिप इस विस्टर वीजा तो इंटर्व्यू लेने के बाद एप्लिकेंट का अमशी ने वीजा रिफ्यूज कर दिया था और रिफ्यूज़ लेटर में लिखा कि जी हम रिलेशन्शिप से सैटिसफाइड है आपका जैनूर तो उसके बाद हमने इमिग्रेशन युज़न का कम्प्लेंट प्रोसेस है तुसी पहले दो बहुत ही आना चाओ ना जो एक होंदा भी रिजेक्शन आगी अबैसी ने डिसीजन देता अबाव 90% कहले यह ता शायद गलत नहीं होएगा चैलेंज नहीं कर दे उन्हों मनके बहें जान दे ठीक है अबैसी डिसीजन इस लास्ट डिसीजन ठीक है जी उननों नहीं लग गया उनना रिजेक्ट करता क्यों लग गया भी नहीं इन्हों चैलेंज करना चाहिएगा सर देखिए सबसे पहले बात यह जो वीजा है पार्टनर्शी बेज वीश्टर वीजा है इसका जो मेन एसेस्मेंट क्राइटिरिया रहता है वो रहता है रिलेशन्शिप जैनून है नहीं है जी रिफ्यूजर लेटर में साफ लिखा है कि यह जैनून रिलेशन्शिप है भी ऐसा कोई मुझे जैनून रिजन लगा नहीं कि इसका वीजा डिकलाइन होना चाहिए और यह मेन क्राइटिरिया मीट करता था जैनून रिलेशन्शिप का तो मैंने इसकी कंप्लेंट लोज की इमिगरेशन न्यूजीलेंड में यह कंप्लेंट वेलिंग्टन ओफिस में से म अब मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूंगा ऑप्रेशन मैनेजर जो है उन्होंने उसको ध्यान से कंसिडर किया और उन्होंने रिव्यू करके लिखा कि यह गलत डिसीजन हुआ है इस एपलिकेंट का जो जो फाइल है वो असेस होनी चाहिए थी ओन दा बेसिज को अप्रूव करना पड़ा है बिसिकली जदो वकील दी गाला हुंदी है यह बैनेफेट सुन्दे ने जड़ा बिसिकली एक हुवे देखो हुमन है हुमन कहीं गलतियां भी कार देने कि इस डिसीजन भी गलत हो जानदा बट उन्हों चैलेंज्ज वकील ही कार सकेगा मांद सारे यह पिछले दास बारे साल तो तक्रीमन मैंनू भी होगी शोद विचाओं देया नूँ डील कर देंगो दिसीज़ा फस्स केस जड़ा मैं यह दा सौन रहे हैं यह उन्हां चैलेंज करके वीजा ले है देखे जब मैंने वीजा अप्रूव किया जो अपने फैलेव वीजा अप्रूव हो तो बहुत बड़ी बागा जिना वीजा लग गया जी उननों भी बहुत बहुत मुवार का हूं नूज़िलेंड वाल आना चाहना नूज़िलेंड आज प्रेजेंट सेनेरियो फॉदा स्टूडेंट की मैं चाल रहे हैं सर देखे बहुत बढ़िया च चला एक महीने से इमिग्रेशन न्यूज़न थोड़ी से में रिलेक्स लगी है अप्रूवल इट बढ़ गया है अभी हमारे दो ती दिन पहले ही एक दिन में चार अप्रूवल आये हैं इंटर्वी बड़े ईजी लिए गए बच्चों के बेसिक इंटू लिए गए पांच अभी रिसेंटली एक बच्चे का गुर्पिंदर शिंग का विजा लगा है पंजाब से बिलोंग करता है उसका पहले दो बार न्यूजियरंड का विजा रिफ्यूज था आज से तीन चार पांच साल पहले पहले उसका विजा रिफ्यूज था उसको एक बहुत ही फेमस था वो भी इंट्रू की वज़े से एक्सपेरिमेंट सारे हुए था मेरे पास शो देखकर आया था यह देश-प्रतेश का उसने इंदा में टाइम जो उसका डिकलाइन हो गए उसने पहले डिपलोमा आई-टी किया हुआ था आई-टी अले नू डैरी देता फिर कुकरी दे है यह एलेमेंट बन दी मेरेकर सारे है नो पता पना तो यह बात है दो हजार तेरा चोदा पंदरा के आसपास की ठीक है वह बड़ा डिप्रेस था फिर उसने बैचल डिगरी आई-टी की कंप्लीट कर ली थी इंदा में टाइम उसका परफाइल में बहुत गैप था बड़ उसका टाफ इंटर्विव हुआ है अम ऐसी से उसका वीजा तुसी कटे कोर्स पाया थी ग्रेजू डिप्लॉमा इन आई-टी से आलेमेंट फिल्ड है देखे जो रिसेंटली बच्चे ने एजुकेशन की है या वर्क एक्ष्पीर है उससे रेलेमेंट ही कोर्स बनता है इह है ठीक है ठीक है देखो मैं सही बताऊंगा सिकर्ट रेसिपी करके है कि हमारी कंपनी एक ऐसे कंपनी मुझे बड़ा प्राउड फिल होता है जिन्होंने ऐसे होपलेस केसिस टुफ केसिस जिनका गैप है एजुकेशन में गैप है परसेंटेज गम है जिनको इंगलिस बोलन भी एक जनूनेस चलकती है इंटर्व्यू में ठीक है वीज ओफिसर्स को इतना एक्सपीरियंस है वो बोलते है जो रटे रटाई अंसर होते है उनको बोलते है स्क्रिप्टेड अंसर्स के ओपर अप्रूवले ज्यादा नहीं होता है तो एक नैच्वल तरीके से त्यारी कर पांच लाग 10 लाग 15 लाग 20 लाग लेते हैं हम क्या लेते हैं 15 रुपे या 20 रुपे लेखिट ब्लबाय नहीं है जिड़े आम एजन्ट पोस्ट को नहीं है और यह आथेंटिकिनियों कुल नहीं है है इस नम चे भी भड़े बड़े पैसे लगने है जी केस है लगने जिसे मारा लॉयर कर्वामाँगे इनने थे पैसे को आवेर होना बहुत जरूरी अब tv शो हो कर चुका हूं student visa में agent को college से commission मिलती है हमें भी commission मिलती है इसलिए हम जादा पैसे नहीं लेते reasonable पंदरावी से जार पे जो हमने मेनत की है इंट्रो की त्यारी करा ही उसके लिए हम चार्ज करते हैं जह हम partnership based visitor visa application ये work visa application लोग करते हैं generally average 50,000 rupees के आसपास हम चार्ज करते हैं वो भी दो installments में आधी पहले आधी बाद में बहुत से agent हैं पंजाब में जो unlicensed हैं वो इस तरह की partnership based applications agents को refer करते हैं ठीक है और अपने clients से अलग से पैसे चार्ज करते हैं वो कुछ भी हो सकता है पचाजार एक लाग लाग देड़ लाग दो लाग that could be anything तो clients को aware होना चाहिए सिरफ licensed immigration advisor ही है जो visitor visa वर्क विजा की application लोग कर सकता है iaa.govt.nz इस website पर जाकर आप license advisor इंडिया में कौन-कौन से अब search कर सकते हो पंजाब में भी license advisors हैं आप दो-चार license advisors पे मिलो जो आपको अच्छा लगता है जिसकी service या knowledge आपको अच्छी लगती है आप उसकी service अवेल करो around 40 के आसपास license immigration advisors हैं इंडिया में जो हैं तो थोड़ी सी awareness की जुरुत है डारेक्टली जो license advisors हैं या मारा एजेंट्स हैं उनसे मिलके आप अपनी application करवा सकते हो प्रोसेस करवा सकते हो रादर देना किसी बिचोलियों को फाल्तू पैसे दो पर बजी कई मरी होंदा एक company बो लो लिखिया जानदा भी license इडवाइजर आई ए या मारा लाया that's on our panel उदा की मतलब होंदा सर देखिए यह चीज जहां तक मुझे लगता है without license advisor या मारा एजेंट जिसके साथ किसी अन लाइसेंस एजेंट के रिटन अप्रूवल के बीना आप नहीं लिख सकते चलो अप्रूवल भी होए होने क स्पोज मैं वीजा लोना मैं लाइए नू मैलना या या नू मैलना मैं डारेक्ट थोड़ी company होंदा तो तुसी मिलते हूं मैं किसे दी company जानना ओधे पैनल ते है मैंनू लाइए नहीं मिले या ओधे एक्सपीरियंस ओधी counseling मैंनू नहीं मिली ते ओधे पैनल थे होंते एज़ा स्टूटेट मैंनू की फैदा है देखिए बहुत जरूरी है लाइए से मिलना उसकी knowledge को शेयर करना उससे information लेना अपन लाइए जुड़े होया जी डारेक्ट लाइए से मिलना और उसके किसी associate से मिलना दोनों अलग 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 चीज़े है तुसी भी जे लाइसे इमिग्रेशन एडवाइजर अमिद्वार्दवाज जी मिलना चाहने है उना अल देना लाइए अस्टेलिया देभी cases कर देने है हमारा लायर तुसी मिलना चाहने है नंबर नोट का लो ते कॉल करके इनन अपॉइंट्मेंट में के मिलना जा सकता है यूके स्टेडी वीजा समन्दे भी को जान का रही है लाइजा सकती है इनना मोलो कुछ सक्सेस स्टोरी जड़ी है नहीं आने थोड़े के शेर कर लाग ताकि जड़े बच्चे अलड़ी है न तो सभिस ले चुके नहीं की ओना था एक्सपिरियंस रहा है आओ मिलके जान परेंगें कोई एक एजेंट तो जड़ी के रिफ्यूज होगी वे शोटे कारन कारन बच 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 आफट ड़ाइट आई गोट फाइल फ्रम एक्सपर्ट इमिग्रेशन और नहीं मेरी बहुत यादा मत किती फाइल देवेच एंड बिलकुल क्रेक्ट दोक्मेंट लाइज एंड उना में अगर मैं आपने परफाइल के बार में बात करूं तो मैंने 17 में में इपलोमा किया था देन I applied for Canada and Australia in 2018 and 2019 irrespectively पर मेरा डिकलाइन होगा था वीजा मैं बहुत निराश था तब मुझे लाइक किसी ने सुझास्ट नहीं किया था कॉम सा एजन्ट के पास लाइक जाना चाहिए लेकिन मैंने जब अच्पर्ट इमिगरेशन के पारे में सुना यूट्यूब से दन आइवेस्ट इमिगरेशन Hello friends, my name is Shilpa, I am from Mambala. Recently I got my student visa for New Zealand within 15 days. Last year I got Canada refusal, then I came to know about expert immigration and then I met Mr. Amit Bharadwaj who is New Zealand licensed immigration advisor. He guided me very well and he recommended me for applying for study visa in New Zealand for the course Master's in Contemporary International Studies and I applied there and got my visa very early. The staff is very cooperative and they guided me and supported me at every step. I personally recommend each and every student who want to go abroad, please visit their office once. Thank you. My name is Inderjitkar and I completed my 12th class in 2018 and after that I searched various institutes and I came to know about the expert immigration and I came to know about it on Facebook and I got my New Zealand visa because of expert immigration and the staff is very helpful and cooperative and the interview preparation is very up to date and advanced. Hello everyone, my name is Sartak and I got my UK study visa applied from expert immigration and I got UK study visa within two days and I got my UK study visa applied without IELTS and I got my visa for two days and I got my visa for four years and after that I got my post-study visa. So, you have a student and I got my experience. So, if you can know any student from the US, you will want to go abroad, you will want to go abroad, Australia, UK or New Zealand? In the US, you will want to be able to come and be able to come and go abroad. रही है यूके में बहुत सी उनिवस्टीज हैं जो बैस्टर डिगरी के साथ हैं मास्टर डिगरी के साथ एक साल की इंटर्शिप दे रही हैं इंटर्शिप बहुत बहुत इंपोर्टेंट होती हैं और आपके करियर में आपको बहुत हैल्प करती है जी तो आज दे शो दा सम पूर्ण वेते करम कर दें जी दिव जाजद स्विकार दें